भारत में एक दिन में COVID-19 के 9,283 नए मामने सामने आए यसी के सार देश में कोर्णा के कुल मामनों के संक्या 3 करोन 45,35,763 हो गई है वह इस माहमारी के कारण इस दोरान 437 लोगों के मौत हुई जिससे कुल मौतों का आकड़ा 4,600,584 पहुंच गया 11,949 मरीजों के ठीक होने के साहती अस्पतालों में उपचार दीन मरीजों के संक्या घटकर 1,11,481 हो गई जो की पिछले 537 दिनों में सबसे कम है मरीजों के ठीक होने के राश्यदर 98.3% है जो मार्च 2020 के बाद से सरवादिक है एर्देश में अब तक 3,49,57,658 मरीज इस महामारी को मात दे चुके हैं एम सिदले के नदेशा डॉक्टर रंदीप पुलेजा ने कहा कि एर्देश में कोविट की पहली दो लहरों की तुलना में उतनी तरिपता वारी तीसी लहर आने की संभावना नहीं है उन्होंने कहा है कि इस समय संकर्मन की मामलों में इजाफा नहीं होना ये दर्शाता है कि जी के अब भी वारस से सुरक्षा परदान कर रहे हैं और फिलहाल तीसी बूस्टर खुरा की कोई ज़रूरत नहीं है कोई वैक्सीन की दूरों डोस्ट कोर्णा के सिंजोमेटिक में 50-30 परवावी है ये दावा लेसेंट इनपोस्यश डिजीज जनरल में प्रकाशित भारतिय वैक्सीन की रियल वर्ल्ड एंसेंसमेंट में क्या गया है लेसेंट में हाली में चपी पियर रिव्यू में ये बात सामने आई थी कि कोई वैक्सीन कोईना के लक्षन वाले मरीज़ों में 37 दश्वमलब 8 पीज़ी तक असरतार है स्कूलों के दवाला शुरू होता है अब चातरों के संकर्मित होने के मामने भी सामने आने लगया पंजाब के मांसा के खेला गाओं में सित्थ जवाहर नवोदय विध्याले की 14 चातर कोवीट पॉज़ी पाए गया जब बच्चे संकर्मित होए है वो आच और 9 पी के चातर है कोड़ा के मामने सामने आने के बाद स्कूलों को 14 दिन के लिए बंद करने का अर्देश दिया गया